दोस्तों, आज की video में हम जानेंगे स्टिच के बारे में। स्टिच मतलब टाँके। टाँके अगर खुल जाए या टूट जाए या फिर टाँकों में पस हो जाए, रेडनेस आ जाए, टाँके काले पड़ जाए, तो हमें क्या करना चाहिए। इसके अलावा टाँके क्यों लगाए जाते हैं, कितने दिन तक लगाए जाते हैं और टाँके लगाने के हमें क्या बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं और इसमें किस तरह के मेडिकेशंस, इंजेक्शन दिए जाते हैं और इनकी डोज क्या होती है, ये सभी बातें आज हम इस video में क्लियर करेंगे। तो video को आप एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल video आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम यही जान लेते हैं टाँके क्यों लगाए जाते हैं। तो देखिए, जब हमारी बॉडी का कोई हिस्सा कट फट जाता है, एक्सीडेंट में या फिर किसी और वजह से बॉडी का हिस्सा ऐसे कट फट जाता है, ज़्यादा फट गया है, बहुत ज़्यादा ब्लड निकल रहा है, तो उस टाइम हमें स्टिच यानी टाँके लगाने की रिक्वायरमेंट होती है। टाँके लगाने से घाव जल्दी से भर जाता है, जल्दी से रिकवर हो जाता है। मान लीजिए बॉडी का कोई हिस्सा कट गया है और हमने टाँके लगा दिए तो 10 से 15 दिन के अंदर अंदर घाव तेज़ी से रिकवर होना शुरू हो जाता है। वहीं अगर बिना टाँके के सिंपल ड्रेसिंग कर दिए तो उस घाव को भरने में 20 से 25 या 30 दिन का टाइम लग सकता है। तो ये होता है टाँके लगाने का फ़ायदा। यहाँ तक सब क्लियर। अब हम जान लेते हैं टाँके खुल जाए तो ऐसी कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए। मान लीजिए हमारे अंगूठे में, थंब में टाँके लगे हुए हैं तो हमें अंगूठे को इधर उधर नहीं हिलाना है, बिल्कुल आराम से रखना है। पर अगर फिर भी किसी रीज़न से टाँके खुल जाते हैं तो फिर दोबारा टाँके नहीं लगाने हैं। फिर हमें मेडिकेशंस के थ्रू टाँके को रिकवर करना है। दोबारा टाँके लगाने से क्या होगा, ऊपर से तो टाँका लग जाएगा पर अंदर स्किन में पस बनना शुरू हो जाएगी, स्किन अंदर से काली पड़ने लगेगी, गलने लगेगी और जख्म या घाव ऐसे ही रहेगा, ठीक नहीं होगा। तो हमें दोबारा टाँके नहीं लगाने हैं। यहाँ तक हमने जान लिया है टाँके क्यों लगाए जाते हैं, क्या फ़ायदा होता है और टाँके खुलने पर क्या करना चाहिए। यहाँ तक हमने अच्छे से कवर कर लिया है। अब यहाँ तक सब क्लियर है तो video में बने रहे और अगर कहीं कोई डाउट है तो आप video को स्किप करके दोबारा से भी देख सकते हैं। अब हम जान लेते हैं मेडिकेशंस के बारे में। सबसे पहले घाव को अच्छे से स्पिरिट या सेवलॉन से क्लीन कर ले ताकि बैक्टीरिया की ग्रोथ ना हो। फिर आपने एक ऑइंटमेंट लेनी है, सिप्लाडिन या बीटाडीन या बीटाडीन सॉल्यूशन। इसमें सिप्लाडिन थोड़ा कम काम करती है कंपेयर टू बीटाडीन। बीटाडीन अच्छे से घाव को भरने में हेल्प करती है। और एक और ऑइंटमेंट आती है टी बैक्ट, इसमें म्यूपिरोसिन होता है। ये ऑइंटमेंट बहुत तेज़ी के साथ घाव या जख्म को भरती है। घाव चाहे कितना बड़ा है या कितना गहरा, ये क्रीम बहुत तेज़ी से भरती है। इस क्रीम का बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है।
सबसे पहले अफेक्टेड एरिया को स्पिरिट या सेवलॉन से क्लीन करना है। उसके बाद इसमें से किसी एक ऑइंटमेंट को लगाना है, फिर ड्रेसिंग या स्टिच लगाने हैं। स्टिच की टाइमिंग पाँच दिन से थ्री वीक तक होती है और पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग स्टिच को खोले जाते हैं। और इसमें मेडिकेशंस क्या दी जाएगी? अगर घाव या जख्म छोटा है तो सिप्लोक्स 500 हंड्रेड वाली टैबलेट और पेन को कम करने के लिए फ्लोजन डबल ए टैबलेट या फ्लोजन प्लस और एक स्टेरॉइड टैबलेट ओमनाकोर्टिल या वाइसोलोन पाँच एम जी की लगा सकते हैं। और अगर पेशेंट को एसिडिटी की प्रॉब्लम है तो डीएसआर कैप्सूल को भी ऐड कर सकते हैं। और अगर एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं है फिर भी डीएसआर कैप्सूल को ऐड करना है, क्योंकि इन दवाइयों से एसिड बन सकता है। और अगर जख्म कुछ बड़ा है, गहरा है तो सिप्लोक्स टैबलेट की जगह मॉक्सीकाइंड सीवी छः सौ पच्चीस टैबलेट को भी लगा सकते हैं। ये टैबलेट जख्म को बहुत तेज़ी से सुखा देती है। बाकी सब सेम टैबलेट रहेगी, बस सिप्लोक्स की जगह मॉक्सीकाइंड सीवी टैबलेट लगानी है। और एक टैबलेट आती है सिफोरोक्सिम, ये इसका साल्ट नेम है। मार्केट में ये टैबलेट जिफू या सिफाकाइंड के नाम से मिल जाएगी। ये बहुत हैवी और महंगी एंटीबायोटिक है, पर इसका रिजल्ट बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। कोई बड़ा जख्म या घाव जो ठीक नहीं हो रहा है उस कंडीशन में ये टैबलेट दी जाती है। और इंजेक्शन में मिकासिन 500 हंड्रेड एम जी या मोनोसेफ, इनमें से कोई एक इंजेक्शन लगा सकते हैं। अब लास्ट में इसकी डोज के बारे में भी समझ लेते हैं। इसमें जो डीएसआर कैप्सूल है ये सुबह खाली पेट यानी ओडी और फ्लोजन डबल ए टैबलेट और इनमें से कोई एक एंटीबायोटिक सिप्लोक्स या मॉक्सीकाइंड या जिफू, इनमें से कोई एक टैबलेट और एक टैबलेट वाइसोलोन, ये तीनों टैबलेट आपने सुबह शाम खाने के बाद लेनी है यानी बीडी। और इंजेक्शन रोज़ाना भी लगा सकते हैं, सुबह शाम भी लगा सकते हैं। ये सब पेशेंट की कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। तो इस तरह से जख्म या घाव को मेडिकेशंस, इंजेक्शन और स्टिच के थ्रू कवर अप किया जाता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।